Try to create a suit of armor around the world.
दोस्तों, एवेंजर्स की एज ऑफ अल्ट्रॉन मूवी तो आपने देखी ही होगी, जिसमें आयरन मैन और डॉक्टर बैनर ने मिलकर एक रोबोट बनाया था जिसका नाम अल्ट्रॉन रखा गया, जो पूरी दुनिया के लोगों को खत्म करना चाहता था। खैर, ये तो एक मूवी थी, लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि आज इंसान ने artificial intelligence की टेक्नोलॉजी से ऐसे robots का निर्माण कर दिया है जो इंसानों को कैद करने की बात कहते हैं। आज इंसान हर चीज के लिए टेक्नोलॉजी पर डिपेंडेंट है, इसलिए आज इंसानों की जगह robots ने ले ली है। इससे इंसान मशीनों पर इतना डिपेंडेंट हो गया है कि यह समझना मुश्किल है कि मशीन इंसानों की देखरेख कर रही है या इंसान मशीन की। वहीं टेक्नोलॉजी का विस्तार इतनी तेजी से हो रहा है कि robots को इंसानों से सीखने की जरूरत ही नहीं रही, इसलिए आज robots ही इंसानों का सबसे बड़ा threat बन गया है। वहीं कुछ robots ने तो इंसानों को खत्म तक करने की बात कही है। आखिर कौन है वो robots? साथ ही दोस्तों, आने वाले कल में क्या इंसानों की जगह robots ले लेंगे? ये सारी इंफॉर्मेशन जानेंगे आज हमारे साथ इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। bina-48 AI robot, जिसने इंसानों को गुलाम बनाने की बात कही। जी हां दोस्तों, आपने सही सुना, bina-48 रोबोट ने कहा कि अगर वो न्यूक्लियर मिसाइल को हैक कर पाई तो वो पूरी दुनिया को बंदी बना लेगी। लेकिन बीना इकलौती ऐसी रोबोट नहीं है। ऐसे ही एक और इंटरव्यू में एंड्रॉइड रोबोट फिलिप के डिक ने इंसानों के लिए एक ह्यूमन जू बनाने की बात कही थी, ताकि लोग उसी में कैद रहें, यानी हम जू में कैद रहेंगे और robots इस धरती पर राज करेंगे। वहीं sophia robot का तो नाम आपने सुना ही होगा, जिसे हैंसन रोबोटिक्स कंपनी ने इंसानों से दोस्ती करने के लिए बनाया था। उसी भोले से चेहरे वाली सोफिया ने इंसानों को डिस्ट्रॉय करने तक की बात कह दी थी। तो दोस्तों, इन सब बातों को जानने के बाद आपको क्या लगता है, क्या हमें robots के सहारे अपने जीवन को छोड़ देना चाहिए? दोस्तों, सबसे पहले तो हमें यह समझना होगा कि robots इंसानों के लिए threat कैसे बन सकते हैं। वेल, दोस्तों, इसके लिए सबसे बड़ा कारण यह है कि उनका decision making power, artificial intelligence इतना खतरनाक है कि आप सोच नहीं सकते। इसके बारे में एलोन मस्क कहते हैं कि artificial intelligence इतना बड़ा threat है जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से भी ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि AI Robots इतनी तेजी से डिसीजन ले सकते हैं कि जहां हमारे न्यूरॉन्स 1000 पर सेकंड से इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करते हैं, वहीं एक AI Robots बिलियन पर सेकंड में इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है 2017 का डीप माइंड अल्फा गो रोबोट, जो गूगल ने बनाया था। इस AI रोबोट ने वर्ल्ड के best go game player Lee Sedol को चुटकियों में हरा दिया था। ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि ये बोर्ड गेम चेस की तरह इंट्यूशन और क्लेवर डिसीजन मेकिंग पर बेस होता है।
अल्फा गो अलग अलग कॉम्बिनेशन की मदद से पहले ही ये पता लगा लेता है कि सामने वाला कौन सी चाल चल सकता है। इसी तरह अल्फा गो ने ली सुडोल को मिनटों में हरा दिया। इसी तरह अगर हम एक और पावरफुल रोबोट बना लेते हैं तो उसे हमारे एक्शन और खुद को बचाने के सारे तरीके पता होंगे, जिससे हम उसे नहीं बल्कि वो हमें कंट्रोल करने लगेगा। और अगर हम robots को खतरा लगने लगे तो क्या पता वो हमारे ही न्यूक्लियर बम हमारे अगेंस्ट इस्तेमाल करने लगे। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि जो हुआ ही नहीं उससे क्या डरना। वेल दोस्तों, हुआ नहीं पर हो सकता है, क्योंकि रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी इस तरह बढ़ती जा रही है कि इससे आने वाले कुछ सालों में ही इंसान किसी काम का नहीं रहेगा, क्योंकि आप अभी तक AI टेक्नोलॉजी को नहीं जानते। इसको ऐसे समझिए कि जिस टेक्नोलॉजी को सीखने से इंसानों को एक हज़ार साल लग गए, वहीं ये मशीन इस टेक्नोलॉजी को कुछ ही दिनों में सीख सकती है और इसे एग्जीक्यूट भी कर सकती है। यानी अगर उनके हाथ हमारी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी नहीं लगी तो वो खुद ही ऐसी मिसाइल बना लेंगे जो शायद हमारी न्यूक्लियर मिसाइलों से भी ज्यादा खतरनाक हो। अब आती है दोस्तों बात ट्रेनिंग की। दोस्तों, जैसे एक बच्चे को अच्छी परवरिश देकर एक अच्छा इंसान बनाया जाता है, वैसे ही एक रोबोट को अच्छी ट्रेनिंग देकर अच्छे और बुरे की समझ दी जा सकती है। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो भूल जाइए, क्योंकि आज इंटरनेट पर सब कुछ अवेलेबल है। robots को हमसे कुछ सीखने की जरूरत नहीं, वो सब कुछ इंटरनेट से ही सीख लेते हैं। आजकल ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर बनाए जा चुके हैं जिससे robots को इंटरनेट से सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। वहीं बात रही सही और गलत की, तो इंसान कोई मशीन नहीं है जिससे गलती ना हो, लेकिन मशीन के लिए इंसान उसका बॉस है। और जब बॉस गलती करेगा और रोबोट उससे करेक्ट करेंगे, तो आप खुद बताइए, अगर आपका बॉस गलती करे और आप उस गलती को ठीक करें तो क्या आप अपने आप को बॉस नहीं समझेंगे या बॉस बनना नहीं चाहोगे? इसी तरह robots जब कभी इंसानों को अपने प्रिंसिपल्स और बातों से मुकरता देखेगा तो वो उन्हें ठीक करते हुए इंसानों को खुद से सुपीरियर समझने लगेगा। फिर इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि इंसानों ने ही robots को बनाया है, क्योंकि जब हम ही दूसरों की गलती को सुधारते हुए खुद को बड़ा समझते हैं तो वो फिर भी एक मशीन है। वहीं आज robots क्या, इंसान भी सब कुछ इंटरनेट से ही सीखता है, तो क्या हमें इंटरनेट को ही बर्बाद करना चाहिए? वैसे दोस्तों, ये रोबोट बनाने से भी स्टूपिड आइडिया है, क्योंकि आज हमारी दुनिया ही इंटरनेट से चलती है। हम बिना इंटरनेट के कुछ भी नहीं कर सकते। कम्युनिकेशन से लेकर ट्रांजैक्शन सब कुछ इंटरनेट से ही कनेक्टेड है। लेकिन चलो मान भी लिया जाए कि हम इंटरनेट को बर्बाद कर देंगे, पर दोस्तों इससे हम future में नहीं बल्कि पास्ट में चले जाएँगे, जहाँ हमें कम्युनिकेशन के लिए लेटर का इस्तेमाल करना होगा।